Hare Krishna, Radhe Radhe. Welcome back to happy life with Kanha ji, जिसकी आज की इस वीडियो में आप हैं शिवानी के साथ। Happy life with Kanha ji की आज की इस वीडियो में हम एक ऐसे बहुत ही आसान उपाय के विषय में जानेंगे, जिसे यदि कोई माघ मास के दौरान एक बार भी कर ले तो भगवान उसकी सभी इच्छाओं को पूर्ण करते हैं। जैसा कि आप जानते ही हैं कि माघ का महीना भगवान श्री कृष्ण को अत्यंत ही प्रिय है। इसकी हर तिथि भगवान श्री कृष्ण को प्रिय है, हर दिन भगवान श्री कृष्ण को प्रिय है। कार्तिक मास की तरह ही इस महीने में भी भगवान श्री कृष्ण, भगवान श्री विष्णु और तुलसी जी की विशेष पूजा वंदना की जाती है। वैसे तो तुलसी जी की पूजा पूरे साल ही की जाती है, लेकिन कार्तिक के महीने में, माघ के महीने में और वैशाख के महीने में तुलसी जी के पूजन और तुलसी जी को भगवान पर अर्पित करने का विशेष ही महत्व है। तो ऐसा ही एक उपाय है जिसमें माघ मास के दौरान तुलसी जी के 11 पत्ते या 21 पत्ते लेकर उनकी एक छोटी सी माला बनाकर भगवान श्री कृष्ण, भगवान श्री विष्णु, भगवान श्री राम, लड्डू गोपाल जी या शालिग्राम जी को यदि अर्पण कर दे तो भगवान उसकी सभी इच्छाओं को पूरी करते हैं। एक बात का ध्यान रखें, तुलसी जी के पत्ते भगवान को अर्पण करें उसका एक अलग पुण्य मिलता है, लेकिन अगर उनकी माला बनाकर भगवान को अर्पण की जाए तो उसका असीमित पुण्य मिलता है। वैसे तो माघ मास के दौरान इस काम को, इस उपाय को रोज करना चाहिए कि 11 या 21 पत्तों की माला बनाकर भगवान को अर्पण करें, लेकिन अगर इसे रोज ना कर पाएँ तो कम से कम एक बार या कुछ विशेष तिथियों पर, जैसे एकादशी पर, ऐसी तिथियों पर भगवान को 11 या 21 पत्तों की माला बनाकर जरूर ही अर्पण करनी चाहिए। अब आपके मन में आएगा कि एकादशी के दिन हम तुलसी जी के पत्ते नहीं तोड़ सकते, तो ऐसे में हम माला कैसे अर्पण करेंगे? तो एकादशी से पहले दिन यानी दशमी वाले दिन ही आप तुलसी जी के पत्ते तोड़ लीजिए, उनकी माला बनाकर रख लीजिए और फिर उसे एकादशी पर भगवान को अर्पण कर दीजिए। Happy life with Kanha ji की आज की इस वीडियो में बस इतना ही। हरे कृष्णा, राधे राधे।